आज बनाएंगे आफगानी पनीड बहुत ही रीच और क्रीमी बनते हैं यह रेसिपी और बहुत ही लेस ऑल में बन जाते हैं तो चलिए शुरू करते हैं आज की रेसिपी आपको पसंद आते हो तो प्लीज इस वीडियो को अपते दोस्तों के साथ शेयर करते हैं इस रेसिपी के लिए हमें चाहिए पनी तो यहाँ पर मैंने मलाई पनी लिया है जो कि काफी ज्यादा सॉफ्ट और क्रीवी होते हैं और बहुत ज्यादा फैट इसमें नाल डालें तो इस तरह से करीब 300 ग्राप पनी लिया है मैंने और इसे जरूरत के हिसाब से काटके तयार कर लिया है और पनी काटने से पहले साफ कर दे साथ में डाल देंगे नमक स्वादा अनुसार उसी के साथ इसमें एट कर देंगे अध्रकर धरसुन का पेस्ट एक चमज और साथ में हमें चाहिए धनिये का जो डंठल है उसे हमने बहुत इबारी की से चौप कर लिया है तो इसे करीब देर चमज भड़के इसमें डाल सकते हो तो हम सब चीजों को टॉस करते हुए अच्छे से मिक्स कर लेके इस डज में इसमें हाथ बिल्कुल ना गर्म में एक चमज तेली कर लेंगे और फिर उसमें एट कर देंगे कटे हुए प्यास तो यहां पर मैंने डो मीडियम साइस की प्यास का रिफ रफ लिची दिया है और उसे इसमें डाल देंगे कुछ अद रख के टुप Uganda य्टाइसों तो मघमास की दाने और काजू को अब तक हमें इसको medium low flame पे भूण के तयार करना है और इसका कच्चापन हमें दूर करना है और एक बार यह कम हो जाए फिर इसमें आड़ कर देंगे हरी मिर्च जरूरत के हिसाब से हरी मिर्च पहले ही ना डाले क्योंकि यह तेल में जाते ही फूरते हैं तो प्रॉब्लम हो सक इसलिए मैंने हरी मिर्च को बाद में डाला है और उसी के साथ साथ हमें इसमें एड़ कर देंगे उठी भर धनीये का पत्ता बाद में डाल सकते हो पर इस्टेज में डालने से क्या होता है धनीये का जो एक कच्छापन होते हैं वह काफी हद तक कम हो जाते हैं और आप के अलग बर्तन में रख देंगे और इसे हमें पूरी तरह से ठंडा करना है गरम रहते हम कोई काम नहीं कर सकते ध्यान रखिएगा तो अलग बर्तन में इसको निकाल लेंगे और रूम टेंपरिचर में पहले पूरी तरह से इसे ठंडा कर लेंगे और जैसे कि आप देख सकते हो ये पूरी तरह से ठंडा हो गये है और ठंडा होने के लिए थोड़ा सा फैला दे तो ये कम जल्दी-जल्दी हो जाते है तो अब क्या करना है अब इसमें हम एट कर देंगे दही यहाँ पर मैंने आधा कप दही लिया है और ये खटा दही नहीं इसका हमें एकदम स्मूथ पेस्ट चाहिए ध्यान रखेगा दर दरा नहीं तो स्मूथ पेस्ट बनाकर मैंने तयार कर लिया है अब इसमें थोड़ी सी मसाला हम एट कर देंगे तो इसके लिए यहाँ पर मैंने लिया है धनी नमक स्वादानुसर उसे के साथ डाल देंगे एक चमच धनिये का पाउडर साथ में हमें चाहिए एक चमच जीरा पाउडर और उसी के साथ इसमें डाल में एक तर पर देंगे पहन लिएakes अंगयो और नाइसके बाद मसाला डाल सकते हैं पहले यहाँ मिक्स काले कि जब हम इसको दुबारा वही तो उसके साथ अच्छा से भूनके तयार हो जाएं तो यह लें दो तिन चमझ तेल गरम कर लेंगे और इसमें यह सब खारा साला आड कर देंगे यहाँ पर मैंने लिया है दार्ची निके टुक्रे, इलाइची, लॉंग, साथ में हमें चाहिए तेच पत्ता और उसी के साथ थोड़ी सी जीरा और कसोरी में थी तो इस सब चीजों को पहले डाल देंगे इसे थोड़ा सा स्फ्लैटर होने देंगे और साथ में डाल देंगे कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर आधा चमची यह कलर के लिए मैंने डाला है पर यह ऑप्शनल है अगर आप चाहो तो इससे स्किप कर सकते हो इससे थोड़ा सा भून लेंगे और फिर उसमें डाल देंगे मसाला पेस्ट जो कि हमने पहले ही बना कर रखा है और इसे डालने के बाद गैस का फ्ले मीडियम लो कर देंगे इसको हमें मीडियम लो फ्ले में इसको बनाना है क्योंकि इसमें हमने काजू और मगस डाले है तो उस वज़े से य लगे उस से हम इसको बचा सकें है तो थोड़े-थोड़े देर बाद इससे भूणते हुए हम इसमें इस से च्टैल से करनाlichen पहले तो इससे मिक्स करेंगे और उसके बाद इससे ढखकन लगा कर चौदेंगे जब तक खना इसमें इस साइट पनीर के क्यूब्स तो यह काम आप तेल में भी कर सकते हो पर घी में करने से इसका फ्लेवर और जादा अच्छे आते हैं अब बटर में भी से बना सकते हो तो इसे हमें फ्राइ करना है मतलब से एक दम कुड़कुड़ा नहीं बस हलका स्वाद करना है कम और तो इसके लिए बिल्कुल भिना करें तो यह हो उसके बाद इसको हम side में रख देंगे यह हमारा पनीर का कम हो गया है और gravy के ओर चलते हैं आप देख सकते हो gravy अच्छे से ठीक हो गये है side में से तेल भी जूट रहे है मतलब हमारा जो gravy है वो पूरी तरह से बनके तयार हो गये है तो इस टेज में थोड़ा सा चला देंगे ताकि ये तलवे पे ना लगे और फिर उसमें अट कर देंगे फ्रेश क्रीम तो यहाँ पर मैंने एक चौथा ही कब फ्रेश क्रीम लिया है आप चौथा घड़की मलाई को फेट कर भी इसमें डाल सकते हो इससे डालने के बाद इससे अच्छे से मिक्स कर देंगे इससे डालने के वज़े यह है कि यह और जादा थिक और क्रीमी बनते हैं और इसका फ्लेवर काफी जादा अच्छे आते हैं पर अगर आपके पास ये ना हो तो आप इसे स्किप भी कर सकते हो क्योंकि वैसे ही काजू और मगज की वज़े से ये काफी जादा थिक और क्रिमी बन जाते हैं तो इस अच्य तरह से चलाएंगे और पूरी तरह से मिक्स कर देंगे तो अभी हमें इसका थोड़ा से ग्रेवी बनाना है तो ग्रेवी बनाने के लिए इसमें एक कप पानी मैंने डाल दिया है अगर आप बहुत जादा ग्रेवी चाहते हो तो देर से दो कप तक आप इसमें पानी डालने के बाद पानी के साथ यह जो मसाला है इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे और फिर वापस से ठकल लगा कर तीन से चार मिनिट तक हमें इसको मीडियम लोग फ्लेम पर ग्रेवी को उबालने देना है और फिर ग्रेवी और पनीर को एरेंज करके हमें गर्मा-गर् जबिके साथ